Back to my channel. तो देखो, ये जो हमारा PART-5TH है, इसमें हम KARL-MARX के बारे में पढ़ेंगे। अब देखो, अगर तुम याद करोगे तो तुमको याद आएगा कि जब हम लोगों ने थर्ड पार्ट पढ़ा था एम्पेरिकल हिस्टोग्राफर्स के बारे में, उसमें हम लोगों ने KARL-MARX का नाम पढ़ा था, ठीक है। तो देखो, उसमें हम लोगों ने दो जो, अ, थे ब्रिटेन के लोग जिन्होंने इंडियन एंशिएंट हिस्ट्री लिखा, उन दोनों के बारे में पढ़ा था। उन दोनों में से कौन-कौन से थे? एक मैक्स मुलर थे, दूस-, दूसरे जो थे वो थे जे एस मिल, ठीक है। इसमें भी हम दो लोगों के बारे में पढ़ेंगे, पर ज़्यादा हम पढ़ेंगे किसके बारे में? KARL-MARX के बारे में। थोड़ा बहुत हमको इसमें रोल देखने को मिलेगा एफ डब्ल्यू हेकल का, ठीक है। अ, देखो, इनको अलग से पढ़ने का मतलब, इनको अलग से इसलिए र-, पढ़ा है हम लोगों ने, देखो वहाँ पे भी हम पढ़ सकते थे, पर यहाँ इसलिए पढ़ रहे हैं क्योंकि इन्होंने एक थ्योरी दी थी जो मार्क्सिज्म पे बेस्ड थी। बहुत जगह आपको सुनने मिल जाएगा कि हम मार्क्सवादी हैं, है ना। तो इसका क्या मतलब होता है कि वो लोग मार्क्स की जो थ्योरी थी, KARL-MARX की जो थ्योरी थी, उस पे बिलीव रखते हैं। बहुत सारे इंडियंस हैं, अ, जैसे विपिन चंद, अ, जो हैं, वो लोग भी, अ, बिलीव करते हैं इनकी थ्योरीज पे, मार्क्स की थ्योरीज पे, ठीक है। तो पहले अपन इनको थोड़ा बहुत इंट्रोडक्शन पढ़ लेते हैं। इन्होंने जो, इनका जो सिग्निफिकेंट था वो second half of cen-, uh, second half of twentieth century में हमको देखने मिला था। मतलब जो 1915 के ऑनवर्ड, अ, 1950s के जो ऑनवर्ड टाइम था, मतलब 1916, 70s, इसके टाइम पे इनका रोल देखने मिला था। इस टाइम पे इनकी बुक्स पब्लिश हुई होंगी, इस टाइम पे इनका इन्फ्लुएंस जो कहते हैं वो ज़्यादा हो गया होगा, ठीक है। अब स्टेजेस ऑफ हिस्ट्री की बात करते हैं। देखो, अब जैसे कि हर कोई अपना अलग-अलग तरीके से क्लासिफिकेशन कर सकता है, है ना। जैसे अगर हमको क्लासिफिकेशन करने के लिए बोला जाए तो हम एंशिएंट हिस्ट्री का ही क्लास कैसे क्लासिफिकेशन कर सकते हैं कि पहले स्टोन एज रहा होगा, फिर हंटर गैदरर्स आए, फिर थोड़ा बहुत सिविलाइजेशन का पीरियड आया, फिर लोग, अ, गुफाओं में रहने लग गए, और उसके बाद फिर, अ, छोटे-छोटे किंगडम्स हुए, फिर बड़े किंगडम्स बन गए, है ना। तो तुम ऐसे डिवाइड कर सकते हो। ऐसे ही अलग-अलग लोगों का अलग-अलग तरीका होता है किसी भी चीज़ को क्लासीफाई करने का। जब हम हिस्ट्री क्लासिफिकेशन की बात करते हैं तो एक हमने अभी तक जो पढ़ा है वो इंडियन, अ, का जो इंडियन हिस्टोग्राफर्स जो क्लासिफिकेशन करते हैं वो पढ़ रहे थे। कौन सा था वो? एंशिएंट, फिर उसके बाद आत-, आता है मेडिवल, और उसके बाद आता है मॉडर्न। ये क्लासिफिकेशन पढ़ते हैं। फिर जो ब्रिटेन वाले लोग थे उन्होंने जो क्लासिफिकेशन किया उसके बारे में हमने डिस्कस किया था, मतलब पहले हिंदू, फिर मुस्लिम और फिर ब्रिटेन वाला, अ, टाइम में क्लासिफिकेशन हुआ था। लेकिन जो मैक्स, अ, ये KARL-MARX थे, इन्होंने क्या किया, इन्होंने अलग ही डिवीज़न दिया। पहला आता है प्रिमिटिव कम्युनलिज्म। इसका क्या मतलब होता है? स्टार्टिंग में, मतलब किसी भी, ये कहते हैं कि जो भी हिस्ट्री स्टार्ट होती है, जब भी कुछ चीज़ ओरिजिन होता है, तो पहले आता है प्रिमिटिव कम्युनलिज्म। मतलब कुछ लोग, किसी ग्रुप के कुछ लोग जो होते हैं, मतलब जैसे मान लो पूरी इंडिया के सिर्फ वो कुछ लोग जो बहुत रिच हैं या बहुत स्ट्रॉन्ग हैं, कोई भी एक क्वालिटी उनमें है जो बहुत ज़्यादा है, तो वो लोग क्या करेंगे, वो रूल करने लग जाएंगे, ठीक है। मतलब डिक्टेटरशिप जैसा कुछ लोगों ने रूल करना शुरू कर दिया। अगर तुम ये चीज़ कोरिलेट करोगे तो तुमको पता चलेगा कि जो एम्पेरिकल हिस्टोग्राफर्स थे, इन्होंने भी क्या बोला था कि इंडिया में पहले क्या था, डिक्टेटरशिप, ठीक है। तो वही चीज़ ये सपोर्ट कर रहे थे कि पहले क्या होता है, प्रिमिटिव कम्युनलिज्म, मतलब पहले कुछ लोग होते हैं जो रूल करते हैं। दूसरा आता है स्लेवरी। स्लेवरी का मतलब फिर जो प्रिमिटिव कम्युनलिज्म है उसके बाद लोग गुलामी झेलते हैं, ठीक है, उसके बाद लोग गुलाम बन जाते हैं, जो कि इंडिया में हुआ, ठीक है। फिर तीसरा वो कहते हैं फ्यूडलिज्म। फ्यूडलिज्म का क्या मतलब होता है कि कुछ लोग, जैसे कुछ बड़े लैंडलॉर्ड्स हो गए या बहुत, मतलब प्रिमिटिव कम्युनलिज्म में क्या हो रहा था कि कुछ लोग एकदम राजा के जैसे एक्ट कर रहे थे, ठीक है। फिर उसके बाद स्लेवरी आया, उसके बाद फ्यूडलिज्म आया, मतलब बहुत सारे जैसे ज़मींदार मान लो, जो ज़मींदार होते हैं वो क्या होते हैं, बहुत सारे लोग होते हैं और उनके पास बहुत सारा लैंड होता है, और जो मेन लोग होते हैं, जो फार्मर्स होते हैं, वो लोग क्या करते हैं, वो लोग ज़मींदार की खेती करते हैं, है ना। तो वो जो जो बड़े बड़े लैंड जिनके पास रहते हैं उनको कहते हैं फ्यूडल लॉर्ड्स, ठीक है। और उस जो प्रक्रिया होती है, जो प्रोसेस होती है, उसको हम कहते हैं फ्यूडलिज्म, ठीक है। फिर उसके बाद है कैपिटलिज्म। कैपिटलिज्म का क्या मतलब होता है, धीरे धीरे जो है लोगों का जो अ, पैसा आना, ठीक है। और इसमें क्या होता है, जो कैपिटलिज्म होता है उसमें जो प्राइवेट सेक्टर्स रहते हैं उनके पास मनी जो रहता है वो ज़्यादा रहता है, और बाकी जो पब्लिक सेक्टर्स रहते हैं उसके पास मनी नहीं रहता है, ठीक है। जो कैपिटलिज्म है उसमें पावर डिवाइडेड रहता है। कैसे डिवाइडेड रहता है, कुछ प्राइवेट लोग जो होते हैं उनके पास क्या होता है, बहुत सारा मनी रहता है और पब्लिकली मनी डिवाइडेड नहीं रहता है। ये चाहते थे कि जो मनी है वो इवनली डिवाइडेड हो, समझ रहे हो। जैसे कि अब जब अपन प्रियम्बल पढ़ते हैं तो उसमें भी एक वर्ड आता है, उस वर्ड का जो कनेक्शन है वो लोग ज़्यादातर इसी वर्ड से रिलेट करते हैं कैपिटलिज्म का, पर वो गांधीवादी के तरीके से देखा जाता है, जिसका मतलब ये होता है इक्वल डिवीजन ऑफ मनी, ठीक है। तो ये जो है इन्होंने जो ये अपना फोर्थ वाला पॉइंट स्टेज बताया, वो बताया कैपिटलिज्म का। इस फेज़ में क्या होगा, इस फेज़ में कुछ जो प्राइवेट सेक्टर्स हैं उनके पास बहुत मनी होगा और बाकी जितने भी लोग रहेंगे वो गरीब रहेंगे। लास्ट पॉइंट आता है कम्युनलिज्म, मतलब अब सबको इक्वल अधिकार दिया जाएगा जैसा डेमोक्रेसी में होता है, ठीक है। तो इनके इन्होंने जो अपना हिस्ट्री डिवाइड किया वो डिवाइड किया इन सब स्टेप्स में, ठीक है। अब जो इन्होंने जो स्टेजेस ऑफ हिस्ट्री प्रपोज किए कि स्टेजेस हिस्ट्री ऐसे आगे जाता है। अब जैसे मान लो कि तुम आ, किसी भी चीज़ के बारे में लिखते हो तो पहले फर्स्ट पॉइंट में पहला स्टेप ये होगा, सेकंड स्टेप ये होगा। इनके हिसाब से जब भी कोई किसी भी कंट्री की हिस्ट्री लिखी जाएगी तो वो हमेशा इसी स्टेप में डिवाइडेड रहेगी, ठीक है। तो जब इन्होंने जो हिस्ट्री का डिवीज़न किया वो मेनली यूरोपियन कंट्री के बेसिस में किया, मतलब इन्होंने यूरोपियन कंट्रीज़ को स्टडी किया अच्छे से, ठीक है। उसमें से जो एफ डब्ल्यू हेकल थे इनके व्यू से प्रभावित रहे, तो इन्होंने क्या किया, यूरोपियन हिस्ट्री को स्टडी किया। स्टडी करने के बाद उसमें उनको जो दिखा कि यूरोप में जो चल रहा है उस हिसाब से इन्होंने डिवीजन कर दिए, ठीक है। और ये जो थे F G W F Hegel, तो कब से कब तक रहा, नाइन सेवनटीन सेवेंटी से एटीन एटीन थर्टी वन तक। ये वेस्टर्न फिलोसोफर थे। इन्होंने संस्कृत नहीं रीड की, इंडियन लैंग्वेज को इसने इन्होंने रीड नहीं किया, ठीक है। इन्होंने जो अपनी किताब लिखी इंडियन हिस्ट्री के बारे में वो मेनली बेस्ड थी एम्पेरिकल हिस्टोग्राफर्स में, मतलब ये जो मुलर लोग हैं, मैक्स लोग हैं, मैक्स मुलर और जेम्स मिल, इनके जो बुक्स इन्होंने लिखी थी उनके उनको पढ़ के जो एफ डब्ल्यू हेकल को लगा कि ऐसा ऐसा होना चाहिए उसके बेसिस में इन्होंने अपनी किताब लिख दी। अब दिक्कत ये थी कि जो एम्पेरिकल हिस्टोग्राफर्स थे उन्होंने खुद बायस्ड होके बुक लिखी थी, है ना। उन्होंने खुद ये सोच के बुक लिखा था कि जो क्रिश्चियनिटी है, जो कॉलोनिज्म है, उसको हमको सही दिखाना है। अब उनकी बुक इन्होंने लिखी और इनसे इन्फ्लुएंस होके KARL-MARX ने बुक लिखी इंडियन हिस्ट्री के बारे में। तो बेसिकली क्या हो गया, सब तरीके से वो गलत होते गए, ठीक है। एक तो ये चीज़ कह सकते हैं हम लोग, ठीक है। और इसीलिए जो रिजल्ट थे वो कैसे थे, डिजास्ट्रस, मतलब मतलब बहुत ही खतरनाक रिजल्ट निकला उसका। जो चीज़ रियलिटी में एग्जिस्ट नहीं करती थी वो उनके रिजल्ट निकल आए, ठीक है। इन्होंने जो ये चीज़ इनको बहुत ही मुश्किल से इन्होंने एक्सेप्ट की कि जो इंडियन हिस्ट्री है वो बहुत रिच है, और इस चीज़ को बहुत अच्छे से, बहुत बिना कन्फ्यूज़न के उन्होंने एक्सेप्ट कर लिया कि जो इंडियन हिस्ट्री है वो ग्रीक्स के इन्फीरियर है। इन इसका मतलब क्या होता है, मतलब जब इनको ये बताया गया कि जो इंडियन हिस्ट्री है उसका रिलीजियस बहुत अच्छा था, वो उसका वो बहुत इंडियन हिस्ट्री बहुत रिच होती थी, जब ये बात बताई गई तो उनको ऐसा लगा कि नहीं ये बात तो गलत है, इसलिए वो उसको एक्सेप्ट नहीं कर पाए। वेयर जब उनको ये बताया गया कि नहीं इंडियन हिस्ट्री बहुत ख़राब थी और ग्रीक लोगों से बहुत निचले दर्जे की जो है वो है अपनी इंडियन जो सिविलाइजेशन थी, तो उन्होंने ये चीज़ को बहुत अच्छे से एक्सेप्ट कर लिया। इसका प्राइमरी रीज़न क्या था, क्योंकि वो मैक्स मुलर की बुक पढ़ रहे थे, ठीक है। तो जब भी वो मैक्स मुलर, अब मुझे कोई एक बुक पढ़ा दी जाए, ठीक है, और उसी सब्जेक्ट में मुझे कोई कुछ क्वेश्चन पूछता है, तो अगर जो मैंने पढ़ा है उसको मैं क्या मानूंगी, उसको मैं प्रोमिनेंट मानूंगी, क्योंकि वो ब्रेन वॉश जैसी एक चीज़ हो जाती है जो हमारे ब्रेन में इस्टेब्लिश हो जाता है, अगर बहुत स्ट्रॉन्ग तरीके से तो हम उसको चेंज नहीं करते जनरली, ठीक है। तो वही इनके साथ हुआ, इनको वही चीज़ स्टैब्लिश हो गई जो मैक्स मुलर या जेम्स मिल की बुक में लिखी हुई थी, जिसके कारण चेंज करना कि नहीं ऐसा नहीं है, इंडियन एक्चुअली बहुत रिच थे, इस चीज़ को वो एक्सेप्ट नहीं कर पाए। अब देखो अगर ये बात आती है कि हमको कैसे पता कि जो ग्रीक हैं उनसे इंडियन इन्फीरियर थे या उनसे ज़्यादा अच्छे थे इंडियन, तो ये चीज़ हमको पता चलती है जब हम ट्रेड्स के बारे में पढ़ते हैं। जब हम ट्रेड्स और कॉमर्स के बारे में पढ़ रहे थे तो हमने ये पढ़ा था कि इंडिया का और ग्रीक का बिजनेस काइंड ऑफ डील हुआ करता था, ठीक है। दोनों के ट्रेड्स एंड कॉमर्स बहुत अच्छे थे। तो ट्रेड्स एंड कॉमर्स जनरली अच्छे होने का ये साइन होता है कि दोनों साइड से अगर एक्सपोर्ट इंपोर्ट हो रहा है तो दोनों कंट्रीज़ ही वेल स्टैब्लिश रही होंगी, ठीक है। अब जो मार्क्स हैं इनका नॉलेज इंडिया के बारे में बहुत कम था या तो था ही नहीं, मतलब बहुत बहुत कम था। और इनका जो बाकी का भी जो इनको इन्होंने लिखा वो सब भी बायस्ड था, क्योंकि इन्होंने बायस्ड लोगों की ही बुक्स पढ़ के ही अपना जो थ्योरी दिया था, इसलिए बहुत ज़्यादा बायस्ड था। He was also great supporter of British rule, ठीक है। और ये क्या, ये इनके दिमाग में यही था कि जो सिविलाइजेशन था, इंडियन सिविलाइजेशन, वो बहुत बैकवर्ड था, बहुत पुअर सिविलाइजेशन था, अनसिविलाइज्ड लोग रहते थे, ठीक है। इन्होंने जब हिस्ट्री को रीड किया, इंडियन हिस्ट्री को, तो इन्होंने बोला कि इट वॉज़ नॉनली जितना भी इंडिया में वो होता था, क्या कहते हैं, सिविलाइजेशन, वो बहुत पुअर था, ये चीज़ इन्होंने मान ली। दूसरी चीज़, इनकी जो बुक थी ये ज़्यादा इम्पैक्ट में नहीं थी जब ब्रिटेन का रोल था, ब्रिटेन के बाद इनकी बुक जो है वो इम्पैक्ट में आई थी, ठीक है। और इसका इन्फ्लुएंस बहुत ज़्यादा रहा इंडिपेंडेंट इंडिया में, मतलब जब इंडिया स्वतंत्र हो गया उसके बाद भी लोग KARL-MARX की थ्योरी को बहुत ज़्यादा सपोर्ट कर रहे थे, है ना। उनको लगता था कि जो KARL-MARX की थ्योरी है वो सही है, जो कि एक्चुअली ट्रुथ नहीं हो सकता, है ना। और मार्क्स हमेशा ये सोचते थे कि इंडिया का सिविलाइजेशन तब से अच्छा हुआ है जब से फॉरेन इन्वेजन हुआ है, ठीक है। तो जो पहला फॉरेन इन्वेजन था वो किसका था? कुषान्स का था। अपन अगर आपको याद होगा तो कुषान्स आए थे जब हम लोग रिलीजियस टेक्स्ट के बारे में पढ़ रहे थे क्लास सिक्स हिस्ट्री में, तो हम लोगों ने लास्ट लास्ट में पढ़ा था कि जब कुषान्स आए थे तो उन्होंने क्या किया था, वो बौद्ध बुद्ध के बहुत बड़े क्या कहते हैं भक्त मान लो वो हुआ करते थे, वो बहुत बड़े फॉलोवर थे बुद्ध के, है ना। तो ये जो मार्क्स हैं इनका कहना था, KARL-MARX I am sorry, इनका कहना था जब कुषाण का इन्वेजन हुआ तब से जो इंडिया है वो अच्छे फेज़ में आया, तब से इंडिया में सिविलाइजेशन होना शुरू हुआ, ठीक है। उसके पहले इंडिया का सिविलाइजेशन अच्छा नहीं था, इसीलिए उन्होंने कुषान्स की जो एज है उसको क्या कहा है, उसको कहा है गोल्डन गोल्डन पीरियड, ठीक है।
जबकि ये सत्यभामाज और जो गुप्ता साम्राज्य था ये ज़्यादा रिच था, उन्होंने इसको गोल्डन पीरियड नहीं माना। दूसरी चीज़ इन्होंने ये बोला कि जब हिस, जब गुप्तास के बाद ये मुस्लिम्स आ गए, गुप्ता से लेके मुस्लिम तक का जो पीरियड था ट्वेल्थ सेंचुरी एडी तक, उन्होंने इसको क्या माना, उन्होंने इसको माना फ्यूडलिज्म का पीरियड। मतलब जिस हिसाब से उन्होंने क्लासीफाई किए थे स्टेप, उसी हिसाब से उन्होंने इंडियन हिस्ट्री को रखा। तो पहले क्या हो गया, पहले हुआ प्रिमिटिव कम्युनलिज्म, जिसके बारे में इन्होंने कुछ नहीं कहा। फिर स्लेवरी, जब से कुषाण का पीरियड आ गया। फिर उसके बाद फ्यूडलिज्म, जब तक गुप्ता से ये मुगल साम्राज्य का पीरियड रहा, तब तक इस, इन्होंने क्या कहा इसको, तब तक इस, इसको इन्होंने कहा फ्यूडलिज्म का पीरियड। उसके बाद फिर ये क्या कहेंगे, कैपिटलिज्म, और उसके बाद इन्होंने कहा कम्युनलिज्म, ठीक है। फिर उसके बाद इनके कुछ फॉलोवर्स रहे इंडिया में, जैसे कि डी डी कोसंबी थे, ये पायनियर थे। पायनियर का क्या मतलब होता है, जो फर्स्ट कहते हैं ना, एक पहला जो छात्र मान लो, वो ये होते थे जो सबसे पहले फॉलोवर्स थे इंडिया में, ठीक है। फिर डी आर चन्ना, फिर आर एस शर्मा, और ये जितने भी लोग हैं, विपिन चंद्रा, सतीश चंद्रा, ये सब लोगों, ये लोग क्या हैं, ये लोग लीडिंग मार्क्सिज्म के बिलीवर हैं। मतलब ये लोग बहुत इस चीज़ पे बिलीव करते हैं कि हिस्ट्री ऐसे डिवाइडेड रही होगी, और जो मार्क्सिज्म की थ्योरी है उस पर बहुत बिलीव करते हैं। मार्क्सिज्म की थ्योरी सिर्फ इतनी नहीं है, और भी ज़्यादा एक्सपेंडेड फॉर्म में है, पर इंट्रोडक्टरी इतनी ही है। अगर आपको कोई पूछे तो आपको इतना तो पता होना चाहिए, ऐसी है, ठीक है। So that's all for today. I think आपको पसंद आया होगा। Live life, love life, take care, thank you and wish you all a very happy new year. Take care, bye bye.